दौलत, शोहरत और इज्जत, ये तीनों चीजें हर किसी का ख्वाब होती हैं, फिर वो कोई क्रिकेटर हो या फिर सेलिब्रिटी। वैसे क्रिकेट में ये तीनों पाने के लिए एबी डिविलियर्स जैसा टैलेंट, धोनी जैसा दिमाग और विराट जैसी किस्मत के साथ साथ क्रिस गेल जैसा जिगरा भी होना चाहिए, वरना दौलत, इज्जत और फेम हर क्रिकेटर की किस्मत में नहीं होती भाई साहब।
अच्छा।
क्योंकि 80% क्रिकेटर तो आजकल सिर्फ पैसे के लिए खेलते हैं और बाकी बचे खुचे फेम के लिए। इज्जत सिर्फ उन्हीं को मिलती है जो इज्जत कमाना चाहते हो। क्रिकेट में कई ऐसे खिलाड़ी गुजरे हैं जो सिर्फ पैसा कमाना चाहते हैं और उन्होंने कमाया भी, कभी रूल्स तोड़कर तो कभी फैंस के दिल तोड़कर। तो चलिए आपको मिलवाते हैं कुछ ऐसे ही क्रिकेटर से जो क्रिकेट खेलते ही पैसे और फेम के लिए हैं। नंबर एक, देखो भाई, टी ट्वेंटी फॉर्मेट ने क्रिकेट को बदल के रख दिया है और ऐसा किसी ने सोचा भी नहीं होगा। फैंस को एंटरटेनमेंट चाहिए जो t20 cricket में मिलता है, क्रिकेटर्स को पैसा चाहिए जो फ्रेंचाइजेस देती हैं और फ्रेंचाइजेस को स्पॉन्सर चाहिए जो टी ट्वेंटी फॉर्मेट देता है।
बात तो सही है।
इन शॉर्ट, टी ट्वेंटी फॉर्मेट मतलब ढेर सारा पैसा, और इसी वजह से कई देशों की क्रिकेट बर्बाद हो गई है भाई साहब, जिसमें सबसे पहला नंबर है वेस्ट इंडीज का। टी ट्वेंटी लीग से पैसे कमाने में वेस्ट इंडियन खिलाड़ी सबसे आगे रहते हैं। एक IPL सीजन से वो इतना कमाते हैं कि वेस्ट इंडियन क्रिकेट बोर्ड इनको पूरे कैरियर में इतना नहीं दे पाता। Chris Gayle, Pollard, Russell, Sunil Narine, आपने आखिरी बार इन सबको डोमेस्टिक क्रिकेट या Test Cricket खेलते हुए कब देखा था? अरे Test Cricket छोड़ो, IPL खेलने के लिए तो कई बार रसल और नारायण अपनी टीम को भी इग्नोर कर चुके हैं। और यही वजह है कि क्रिकेट के पहले दोनों वर्ल्ड कप जीतने वाली टीम अब बड़े-बड़े इवेंट्स के लिए क्वालिफाई भी नहीं कर पाती है। और रसल ने अपनी रिसेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस में रिवील किया है कि Young Cricketers Test Cricket में इंटरेस्टेड नहीं है, बस वो t20 Leagues खेलना चाहते हैं और पैसा कमाना चाहते हैं भाई साहब। नंबर दो, देखो भाई, इसमें कोई शक नहीं कि पैसा जरूरी है, मगर कुछ खिलाड़ी तो इसे अपनी नेशनल टीम और अपने देश से भी ज्यादा जरूरी समझने लग जाते हैं। वेस्ट इंडीज के बाद साउथ अफ्रीका वो दूसरा देश है जहां क्रिकेटर्स IPL और क्रिकेट लीग्स के लिए डोमेस्टिक और Test Cricket से भी कतराते हुए नजर आते हैं। 2021 में फाफ डुप्लेसी ने इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज के बीच में रिटायरमेंट अनाउंस कर दी थी और बोला था कि वो बस t20 cricket पर फोकस करना चाहते हैं। और इसके बाद उन्होंने साउथ अफ्रीका के लिए शायद कोई मैच नहीं खेला, बल्कि लगातार तीन साल तक आरसीबी के कप्तान बने रहे और बहुत बढ़िया परफॉर्म भी किया। किस लिए? पैसे के लिए भाई साहब। और इनसे पहले जरा मिस्टर 360 एबी डिविलियर्स का कैरियर भी देखिए। अपने कैरियर के अरूज पर ही 2018 में एबी डिविलियर्स ने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट ले ली थी और इसके बाद चार साल तक सिर्फ IPL और क्रिकेट लीग्स में झंडे गाड़े और खूब पैसा बनाया। अब ऐसा साउथ अफ्रीका और वेस्ट इंडीज के खिलाड़ी ही नहीं, बल्कि अब तो न्यूजीलैंड के खिलाड़ी भी ऐसा ही करते हुए नजर आ रहे हैं भाई साहब। इस साल पाकिस्तान के खिलाफ न्यूजीलैंड ने एक सीरीज खेली जहां सभी स्टार खिलाड़ियों ने IPL को चूज किया और बाकी बचे कुचे खिलाड़ियों ने पाकिस्तान का टूर किया। इवन साउथ अफ्रीकी टेस्ट कैप्टन ने रिसेंटली एडमिट किया है कि मनी माइंडेड और IPL के कॉन्ट्रैक्टेड खिलाड़ी अफ्रीकी टीम की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है।
नंबर तीन, सच पूछो तो t20 cricket पैसे का दूसरा नाम है भाई साहब, मगर असल क्रिकेट तो आज भी टेस्ट और वनडे ही मानी जाती है। जो पैसा कमाना चाहते हैं वो टी ट्वेंटी फॉर्मेट खेलते हैं और जो देश का नाम और इज्जत बचाना चाहते हैं वो टेस्ट और वनडे। वैसे तो पाकिस्तानी क्रिकेटर्स को ipl में खेलने का मौका नहीं मिलता, मगर ये t20 Leagues वाले क्रेज ने पाकिस्तानी क्रिकेटर्स को भी लपेट में ले रखा है जनाब। जैसे 2015 में डेब्यू करने वाले ऑलराउंडर इमाद वसीम को देखिए। शोएब मलिक के बाद इमाद वसीम पाकिस्तान के सबसे बेहतरीन ऑलराउंडर माने जाते थे और वनडे रैंकिंग में एज ए ऑलराउंडर वो तीसरी पोजीशन पर भी रह चुके हैं। इवन 2019 में तो इनको कप्तान भी बना दिया गया था और फिर इनको भी t20 लीग से पैसे कमाने की लत लग गई जनाब। इमाद ने domestic cricket, test cricket, even one day को भी गुड बाय बोल दिया और सारा फोकस टी ट्वेंटी फॉर्मेट मतलब दुनिया भर की क्रिकेट लीग्स खेलने पर लगा दिया और खूब पैसा कमाया। इवन 2023 में तो इमाद ने लीग्स खेलने के लिए इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट भी ले ली थी और तो और भाई साहब पीसीबी के बुलाने पर भी रिफ्यूज कर दिया था। मगर जून 2024 में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की वजह से कोई दूसरी क्रिकेट लीग ना होने की वजह से इमाद ने रिटायरमेंट से यूटर्न लिया और वर्ल्ड कप खेला और वर्ल्ड कप के बाद वो फिर से अपने पैसे कमाने वाले टूर पर वापस लौट चुके हैं जनाब। नंबर दो, एक क्रिकेटर के लिए पैसा ज्यादा जरूरी होता है या देश की इज्जत, ये उसके अर्ली कैरियर में ही पता चल जाता। ठीक वैसे ही जैसे फास्ट बॉलर मोहम्मद आमिर ने किया। माना आमिर एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते थे और पाकिस्तान में फाइनेंशियल पावर ही सबसे बड़ी पावर मानी जाती है, मगर कैरियर के शुरुआत में ही आमिर ने पैसे के लिए वो रास्ता चुना जिसने इनका नाम खराब किया, देश का नाम भी खराब किया और साथ में फैंस का दिल भी तोड़ा। जी हाँ, क्योंकि आमिर ने चंद हजार डॉलर्स के लिए सब रूल्स तोड़कर स्पोर्ट फिक्सिंग की थी और पकड़े जाने पर इन्हें पांच साल की पाबंदी का सामना करना पड़ा था। मगर किस्मत ने आमिर को एक बार फिर से मौका दिया और आमिर ने बढ़िया वापसी की, बल्कि अपने नाम के झंडे गाड़े। लेकिन पैसा कमाने के क्रेज ने आमिर को डोमेस्टिक और Test Cricket से दूर कर दिया। इवन 2021 में तो आमिर ने पीसीबी से सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट लेने से ही मना कर दिया था और सिर्फ t20 Leagues खेलने का फैसला कर रखा था। पीसीबी के साथ ऐसा ही इमाद वसीम और मोहम्मद हफीज ने भी किया था, मगर आमिर की बात कुछ अलग थी जनाब। आमिर की फैन फॉलोइंग और इनकी परफॉर्मेंस इन्हें स्पेशल बनाती है और यही वजह है कि 2023 में फैंस और पीसीबी के कहने पर आमिर ने रिटायरमेंट से यू टर्न लिया और टीम में वापसी की। मगर t20 Leagues में अभी भी इनकी डिमांड और इनके दाम बढ़िया लगते हैं भाई साहब। नंबर एक, क्रिकेट में सब कुछ पैसा नहीं होता, यह साबित किया महेंद्र सिंह धोनी ने। डेब्यू से लेकर रिटायरमेंट तक सीएसके की जर्सी पहनकर। क्रिकेट में भी पहला प्यार होता है जो किया विराट कोहली ने आरसीबी से और रोहित शर्मा ने मुंबई इंडियंस से। मगर वहीं कुछ खिलाड़ी ऐसे भी हैं जनाब जिनको फैन फॉलोइंग, जीत हार या प्यार व्यार नहीं, सिर्फ पैसा बदल सकता है। जैसे hardik pandya को देखिए। हाँ बिल्कुल, इनका बचपन बहुत गरीबी में गुजरा और क्रिकेट ने इनकी जिंदगी को बदल दिया और अब वो पैसे के लिए खुद को बदल रहे हैं। hardik pandya को असली फेम और नाम ipl में मुंबई इंडियन की टीम ने दिया था, मगर हार्दिक ने ज्यादा पैसा और कप्तानी की कुर्सी के लिए गुजरात टाइटन को ज्वाइन किया और मुंबई को बाय बाय बोल दिया। hardik pandya की कप्तानी में गुजरात टाइटन चैंपियन बनी और हार्दिक का बड़ा नाम बना। इन्हें बहुत सारी फेम मिली और साथ में फैन फॉलोइंग भी।
नाम बढ़ा, डिमांड बढ़ी और साथ में दाम भी बढ़ गया जनाब। और बढ़ते दामों देखकर 2024 में मुंबई इंडियन ने hardik pandya को गुजरात टाइटंस से भी बड़ी ऑफर कर दी और वापस लेकर कप्तानी की कुर्सी भी सौंप दी जनाब। मगर मुझे लगता है कहीं ना कहीं hardik pandya का ये गलत डिसीजन था और फैंस ने भी hardik pandya को आड़े हाथों लिया, मतलब काफी गुस्सा दिखाया। ऊपर से hardik pandya की कप्तानी में मुंबई इंडियन ने कुछ खास नहीं किया। माना कि पांड्या ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के फाइनल में फाइनल ओवर डालकर फाइनली इंडिया को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जितवाया, मगर पिछले ipl में इनकी नाकाम कप्तानी के कारण इनके हाथों से टी ट्वेंटी की कप्तानी भी निकल गई है भाई साहब। और इस ipl में एक बार फिर hardik pandya पर बोली लगेगी और वो उसी के होंगे जो सबसे बड़ी बोली लगाएगा। वैसे क्या लगता है कौन सी टीम इस बार hardik pandya के सामने खजाना खोलने वाली है? कमेंट करके बताना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और हाँ, जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब भी करते जाना।